हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Maa papa rasoi में। चलिए आज बनाते हैं दाल मखनी, करेला की भुंजी और चावल, जो बहुत ही टेस्टी बनती है। आजकल मेरे यहाँ सभी का मुँह का स्वाद जो ना ख़राब हो गया क्योंकि सबको ना सर्दी, खांसी, फीवर सी हो रखी है। तो इसके लिए मैं आज ना दाल मखनी बना रही हूँ जो उड़द के साथ बनती है। ये सर्दी जुकाम में ना बहुत अच्छा काम करता है, गर्म करता है शरीर को, सर्दी जुकाम थोड़े जल्दी ठीक करता है। इसीलिए आज मैं बना रही हूँ दाल मखनी। तो दाल के साथ थोड़ी सी राजमा ले ली हूँ और इसको ना हम अच्छे से धो लेंगे दो से तीन पानी। क्या है ना, राजमा और दाल को इसलिए अच्छे से धोना रहता है क्योंकि इसमें जो भी पाउडर लगा रहता है ना दाल को सुरक्षित रखने के लिए, तो इसको मैं अच्छे से धो ली थी। उसके बाद डायरेक्ट इसको मैं कुकर में डाल दे रही हूँ। कुकर में इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि ना कुकर में बनाएंगे ना तो बहुत जल्दी पकेगी। पानी डाल दी हूँ, थोड़ा सा दाल से ना ऊपर डालना है पानी। उसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे। नमक साथ में डालेंगे ना तो राजमा और दाल के अंदर तक जाएगी तो स्वाद बहुत अच्छा आता है। उसके बाद ढक्कन लगाएंगे और इसको साइड में करते हैं और साथ में चावल धो लेते हैं क्योंकि चावल ज़्यादा बनता है मेरे यहाँ तो चावल पकने में टाइम लगेगा। चावल बहन साफ़ कर ली थी, चावल को मैं डायरेक्ट कुकर में डाल दे रही हूँ और तीन से चार पानी में अच्छे से धो लूँगी चावल को। उसके बाद पानी डाल के ना इसको मैं अच्छे से रगड़ रगड़ के चावल को धो ले रही हूँ। आज भी थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं हुई है क्योंकि सर्दी खांसी हो सी हो रखी है, इसीलिए आज मैं बना रही हूँ दाल मखनी, जो सबका मुँह का स्वाद भी ठीक करेगा करेले की सब्जी दाल मखनी के साथ। तो अच्छे से धोने के बाद पानी डाल दी थी और ढक्कन लगा दे रही हूँ। अब हम दोनों को चढ़ा देंगे। छोटे वाले बर्नर पे मैं रख दे रही हूँ दाल को और बड़े वाले बर्नर पे रख रही हूँ मैं चावल को। चावल एक सीटी में पक जाएगी और जो दाल है ना वो मतलब कि चार से छः सीटी लगेगी। उसके बाद इधर मैं निकाल ली थी करेला। करेला पहले ही धो ली थी। या करेला ना एक किलो है, लेकिन आधा जो पक गया था ना उसको मैं साइड कर दी थी। अंदर का बीज तो सभी लगभग पक गया है, तो बीज को मैं हटा दे रही हूँ जितना हो पा रहा है उतना। उसके बाद करेला को ना मैं बारीक नहीं कट कर रही हूँ, मोटे मोटे मतलब कि एक करेला को तीन छः से सात पीस ही कर रही हूँ। उसके बाद इसको हम ना एक बड़े बर्तन में डाल देंगे और इसको ना नमक और हल्दी के साथ ना मिक्स करके रखेंगे ताकि इसका जो कड़वापन रहता है ना वो चला जाएगा। एक चम्मच लगभग नमक डाल दे रही हूँ और एक चम्मच लगभग हम इसमें हल्दी डालेंगे। हल्दी इसलिए डाल रही हूँ, हल्दी डालने से ना इसका कड़वापन बहुत जल्दी चला जाता है। उसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे दोनों हाथों से रगड़ रगड़ के इस तरह से देखिए। उसके बाद इसको ढक्कन लगा के ना पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट के लिए छोड़ेंगे। इससे ना क्या होगा, करेला का जो कड़वापन रहता है वो निकल जाएगा। उसके बाद इधर देखिए छोटे छोटे साइज़ के आलू निकाल ली हूँ, आठ से दस आलू निकाली हूँ। आलू को ना हम अच्छे से मतलब कि धोए हुए नहीं हूँ और इसको ना हम अच्छे से मोटे मोटे पीस में कट कर लेंगे। पहले से कट कर ली हूँ और इसको ना एक बर्तन में अच्छे से निकाल लेंगे। और आलू को मैं पहले से ही मतलब कि कट करके धो ले रही हूँ। कट करके धोना अच्छा रहता है बोलते हैं, आप लोग ही कमेंट करके बता रहे थे, इसीलिए मैं कट करके ही धोती हूँ। एक पानी में पहले रगड़ रगड़ के पानी को दो से तीन पानी फेंक लूँगी। उसके बाद ना इस तरह से हथेली से ना इस तरह से रगड़ रगड़ के निकाल लेंगे, क्योंकि इसमें इसमें का छिलका नहीं हटाई ना, इसी वजह से इसको ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत पड़ती है।
दो से तीन पानी रगड़ के ना एक्स्ट्रा पानी डाल के इसको साइड में रख देती। तब तक ना मेरा चावल बन गया था। चावल बहुत जल्दी बनती है कुकर में। और इधर देखिए प्याज दो ले ली थी मैं। प्याज को एकदम बारीक बारीक कट कर ली हूँ और प्याज को ना अलग से कटोरी में रख देते हैं क्योंकि टमाटर कट करेंगे ना तो प्याज का, प्याज में ना रसा चल जाएगी टमाटर की तो जब छौंका लगाएँगे ना तो छींटे पड़ेगी। इसी वजह से टमाटर को अलग कर दी। उसके बाद ना टमाटर को, प्याज को अलग कर दिया और टमाटर को अलग, टमाटर को भी बारीक बारीक कट कर लिए। और देखिए पाँच से छः कलियाँ मैं लहसुन की ली थी, उसको भी बारीक बारीक कट कर ले रही हूँ। और छोटा सा टुकड़ा अदरक का ली हूँ, उसको भी मैं कट कर ले। और इधर बहन ना पीछे साइड खड़े होकर दूध निको, दूध आ गया था तो उसको गर्म करने के लिए डाल रही है। और इधर देखिए तब तक ना मेरा करेला का जो पानी है ना वो छोड़ दिया था, तो इसके, इसमें पानी भी आप डाल के ना पानी पे डाल के इसको आप निचोड़ सकते हैं, लेकिन मैं पानी नहीं डाल रही हूँ। ऐसे ही मतलब कि थोड़े सा हाथ को कड़ा करके दबा दबा के ना इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी निकल रहा है ना उसको निकाल दे रही हूँ, ताकि कर, करेला का जो कड़वापन है ना वो कम हो जाएगा। आप जब भी देखते होंगे मेरी करेला की रेसिपी तो मैं इसी तरह से करती हूँ, कभी हल्दी डालती हूँ कभी नहीं भी डालती हूँ। दाल भी हो गया था पाँच से छः सीटी और दाल को उतार दी थी। और इधर से मैं कढ़ाई ले ली थी और इसको गैस ऑन करके कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने छोड़ देंगे और इसमें हम डाल देंगे तेल। तेल थोड़ा सा करेला के लिए ज़्यादा लगता है, तेल में डाल दी थी जितना चाहिए था उतना। उसके बाद थोड़ा सा करेला डाल के देखी तेल गर्म हुआ कि नहीं, तेल अच्छे से गर्म हो गया था तो मैं थोड़ा सा करेला डाल के देखी। उसके बाद देख रही थी, सोच रही थी ना कि आधे करेला को आधे आधे करके फ्राई करूँगी, लेकिन बाद में समझ में आया कि आधे आधे करूँगी तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसीलिए मैं सभी को डाल दी थी। और ये झारा ले आई थी, उसके बाद झारा से मैं मतलब फटाफट फ्राई करके निकालूंगी, जैसे पूड़िया वड़िया तलते हैं, भजिया वजिया तलते वैसे ही सोच रही थी, लेकिन ना वैसे में टाइम लग जाता है बहुत ज़्यादा और गर्मी का मौसम है तो ज़्यादा देर चूल्हा के पास खड़े होने का मन नहीं करता है, इसीलिए सभी को इकट्ठे ही डाल दी थी। उसके बाद इधर ना करेला फ्राई हो रहा है तो छोटे बर्नर पे रख दे रही हूँ मैं, और छोटे बर्नर पे ना धीमे धीमे आंच पे सिकेगी ना करेला तो बहुत अच्छी फ्राई हो जाएगी। और इधर मैं तेल रखा हुआ था, बाबू के लिए चिप्स तली थी ना, वही वाली कढ़ाई है, तेल था तो उसी में ना मैं दाल को फ्राई कर रही हूँ। तो मतलब कि तेल अच्छे से गर्म हो गया था तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ जीरा, ज़्यादा जीरा नहीं डाल रही हूँ, हल्का सा ही डाली हूँ। उसके बाद अदरक और लहसुन को डाल देंगे। अदरक लहसुन डाल के इधर से चम्मच निकाल रही थी और पीछे से देखिए बाबू आ गए। गर्मी का मौसम है तो बनियान में ही दिखता है बाबू हमेशा आप सभी को। उसके बाद इसको थोड़ा सा भून लेंगे, इसमें जब जब तक गोल्डन कलर ना आ जाए तब तक भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज डालने के बाद इसको भूनने के लिए छोड़ देंगे। और इधर मैं करेला को भी चला ले रही हूँ बीच बीच में। क्या है ना, करेला को बीच बीच में चलाते रहेंगे ना तो ये सभी तरफ से अच्छे से सिकेगी, अच्छे से फ्राई होगी तो कड़वापन काफ़ी ज़्यादा कम लगेगा। तब तक जब टमाटर सॉरी प्याज भून रहा है ना, और तब तक मैं दाल को चेक कर लेती। दाल देखिए कितने अच्छे से पकी है, एकदम गाढ़ी गाढ़ी से एकदम अच्छी सी पकी है, एकदम मतलब कि आप देख पा रहे होंगे कितने अच्छे से पकी है। और राजमा भी बहुत अच्छे से पकी है। तो इसमें पानी डाल दे रही हूँ मैं और अच्छे से इसको मिक्स कर दे रही हूँ। थोड़ी सी पतली कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो गई थी, जितना चाहिए था ना पतला उतना कर ली थी। आपको भी मैं दिखा दे रही हूँ। दाल इतनी अच्छे से पकी है, राजमा भी ना बहुत अच्छे से पकी है, तो इसको अच्छे से पतला कर दी थी जितना रसा चाहिए था उतना। उसके बाद प्याज भुन गया था और बीच में मैं ना करेला को भी थोड़ी सी चला ले रही हूँ क्योंकि इसको ना बार बार चलाना पड़ता है आप फ्राई करते हैं तो। साथ में प्याज को भी भून रही थी, प्याज भी अच्छे से भून गया था तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ हल्दी।
हल्दी आधा चम्मच डाल रही हूँ और थोड़ी सी मैं डाल दे रही हूँ सब्ज़ी मसाला। बस इतना ही डालूँगी और कुछ भी नहीं डालूँगी इसमें। आप चाहे तो थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हैं, कसूरी मेथी डाल सकते हैं, लेकिन मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। टमाटर डाल दी थी मसाला डालने के बाद। धनिया पाउडर और करेला को भी बीच बीच में चलाना है, ध्यान रखिएगा इस तरह से बनाएँगे तो। एक एक साथ बना रहे हैं। दोनों को ना एक साथ चलाना रहता है क्योंकि ना अगर उधर करेला भी अगर बीच बीच में नहीं चलाएँगे ना तो वो भी चलेगी एक साइड से और दूसरी साइड से अच्छे से नहीं सिकेगी। तो करेला अच्छे से फ्राई हो गया था तब जब तक टमाटर पक रहा है ना तो मैं करेला को निकाल दे रही हूँ। लगभग सात से आठ मिनट लगा था करेला को फ्राई होने के लिए। उसके बाद मैं इसमें थोड़ी सी जीरा डाल दी थी और साथ में डाल रही हूँ कटा हुआ आलू जो काट के रखे थे ना पानी में डुबा के, वही वाले आलू को डाल दे रही हूँ। इसमें आप थोड़ी सी ज़्यादा प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आज ज़्यादा प्याज नहीं डालूँगी। आलू को थोड़े से चला लेंगे, उसके बाद दो से तीन प्याज को मैं लंबे लंबे मोटे मोटे कट करके डाल दे रही हूँ। प्याज से थोड़ा सा करेला का स्वाद ना और बढ़ जाता है। प्याज को डालने के बाद इसको हम थोड़े से ना इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च मैं तीन से चार ली हूँ, उसको रफली तोड़ के डाल दे रही हूँ क्योंकि छींटे पड़ रही थी। और इसको ना अच्छे से चला देंगे। फ्लेम को हाई रखी हूँ भी चलाते तक, जब तक मैं इसमें कलछी चला रही हूँ ना तब तक हाई रखी हूँ फ्लेम को। उसके बाद चलाने के बाद ना इधर से ढक्कन ले ले रही हूँ। ढक्कन लगा के आलू को पकाएँगे ना बहुत जल्दी पक जाएगी। और इधर देखिए दाल भी अच्छे से मतलब कि टमाटर भी अच्छे से मैश हो गया था तो दाल को मैं थोड़ी सी चला लेती और डाल देती कुकर में, कढ़ाई में कुकर से। उसके बाद इसको धीरे धीरे चला लेंगे और इसमें एक बॉयल आने देंगे। एक उबाल जब आएगा ना तो दाल बन के तैयार हो जाएगा। आप देख पा रहे होंगे दाल में उबाल आ गया और करेला आलू भी अच्छे से भुन गया था तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ नमक। हल्का सा डाल रही हूँ नमक आलू के लिए बस, उसके बाद इसको चलाएँगे और दाल मेरी बन के तैयार हो गई है। ये देखिए दाल मखनी बहुत ही टेस्टी बनी है, लेकिन मैं मक्खन नहीं डाल रही हूँ, ना बटर डाल रही हूँ और इसमें क्रीम भी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास है ही नहीं, इसीलिए नहीं डाल रही हूँ। ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। हल्दी डाल दी थी थोड़ी सी करेला में और टमाटर, उसके बाद इधर देखिए दाल मखनी को मैं ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ बर्तन में क्योंकि कढ़ाई छोटी है ना, इसमें रहेगी तो गिर जाएगी। और इधर देखिए तब तक मेरे आलू भी, आलू और टमाटर ना बहुत अच्छे से पक गया था तो इसको मैं और फिर से चला दे रही हूँ। आलू को मैं आपको दिखा देती हूँ, आलू कितने अच्छे से पका है। उसके बाद थोड़ी सी करेला जो फ्राई करके रखे थे ना, उसको डाल देंगे। उसको डालने के बाद ना इसको दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे भूनेंगे और पाँच मिनट ना लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। इसमें सभी मसाला डल गया है तो अभी कुछ भी मसाला नहीं डलेगा। थोड़ी सी इसमें हल्दी, धनिया पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा मसाला नहीं डाल रही हूँ क्योंकि गर्मी का मौसम है तो ज़्यादा मसाला मेरे यहाँ नहीं खाया जाता है। करेला भी बन गया था और इधर मैं चावल निकाल दे रही हूँ। चावल मेरे गरम गरम बन गए हैं। प्लेट में निकाल दी चावल और इधर से मैं निकालूँगी दाल मखनी जो बहुत ही टेस्टी बनी है, एकदम सिंपल सी बनी है लेकिन टेस्टी बनी। साथ में निकाल दे रही हूँ करेला आलू की सब्ज़ी। ये रहा आज मेरे दोपहर का खाना। कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा आप लोग कैसे हैं, अच्छे हैं, सभी अच्छे ही होंगे। उम्मीद करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। और मेरी रेसिपी आप सभी को कैसे लगती है ज़रूर से कमेंट करिएगा दोस्तों।